आपका हमारे चैनल पर स्वागत है और हम आपको बताएंगे कि RAJASTHAN और MAHARASTRA में क्या डिफरेंस या समानता है। देखिए, MAHARASTRA और RAJASTHAN भारत के दो बहुत ही महत्वपूर्ण राज्य हैं जो न सिर्फ आबादी वाले हैं बल्कि राजनीतिक कारणों के कारण भी महत्वपूर्ण हैं। RAJASTHAN सबसे लार्जेस्ट स्टेट है इन टर्म्स ऑफ एरिया और MAHARASTRA जो है सिर्फ यूपी के पीछे है जहां तक पॉपुलेशन का सवाल है। उत्तर प्रदेश में हंड्रेड मिलियन से अधिक आबादी है, तो सिर्फ उससे जो यूपी है और जो MAHARASTRA है वो सिर्फ पीछे है। इन दोनों राज्यों के बीच कई अंतर हैं जो कि इस वीडियो में मैं आपको बताने जा रहा हूँ। सबसे पहले हम आते हैं MAHARASTRA पे। MAHARASTRA पश्चिम में अरब सागर की सीमा वाले देश का एक पश्चिमी राज्य है। यह प्राचीन समय से विदेशी देशों के साथ एक महत्वपूर्ण व्यापार मार्ग रहा है। MAHARASTRA की राजधानी मुंबई है, जिसे वित्तीय राजधानी भी कहा जाता है और हमारे देश का वित्तीय राजधानी है। यह देश के कुल उत्पादन में महत्वपूर्ण योगदान देने वाला सबसे अमीर राज्य है। यह देश के भौगोलिक क्षेत्र का लगभग टेन परसेंट है। मराठी राज्य की आधिकारिक जो भाषा है और राज्य के लोगों को दिया जाने वाला नाम भी है, मतलब Marathi is the official language of the state. हालांकि यह एक महानगरीय राज्य बनी हुई है, खासकर मुंबई के रूप में लाखों लोग अपने जीवन में जो होता है ना एक ग्रीनर पास्चर्स जो होता है, सपने देखकर मुंबई आते हैं। कई स्थान से आप अपने इच्छाओं को पूरी करने के लिए लोग आते हैं। हॉलीवुड के लिए भारत का जवाब बॉलीवुड का हिस्सा अगर किसी को कहेंगे तो वह है MAHARASTRA का मुंबई, और इसे सपनों का शहर भी कहते हैं। MAHARASTRA देश के प्रमुख औद्योगिक राज्यों में से एक है, जहां देश के लगभग सभी बड़ी कंपनियों में मुंबई में अपने कॉर्पोरेट घर हैं, कॉर्पोरेट ऑफिस मुंबई में रखते हैं। हालांकि विकास पूरे राज्य में नहीं है और मुंबई के करीब के क्षेत्रों में काफ़ी विकास हुआ है, जबकि इससे मेट्रो से दूर अब भी लोग जो एरियाज हैं विकसित हो रही है। सबसे शहरीकृत राज्य होने के बावजूद चौंसठ परसेंट जो पॉपुलेशन है वो कृषि में लगी हुई है। राज्य में प्रमुख उद्योग वस्त्र हैं, पेट्रोलियम है, फार्मास्यूटिकल्स जो हैं वो हैं, मश, मशीन टूल्स हैं, लोहा है, इस्पात है और प्लास्टिक के बर्तन के उद्योग वगैरह हैं। मुंबई की आबादी का अधिकांश भाग हिंदू और भगवान कृष्ण सबसे लोकप्रिय देवता है। कृष्ण मतलब विट्ठल, विट्ठल के रूप में जाने जाते हैं कृष्ण यहाँ पे सबसे लोकप्रिय देवता है। और MAHARASTRA का सबसे प्रसिद्ध त्यौहार गणेश उत्सव है। और हम आते हैं RAJASTHAN पे। RAJASTHAN दो शब्दों राजा और मंदिर से बना है, जो एक साथ राजाओं की भूमि का अर्थ है।
the land of kings. It was referred to as Rajputana in the earlier times. यह पाकिस्तान के साथ सीमाओं वाला उत्तर पश्चिमी राज्य है। RAJASTHAN में पाकिस्तान के साथ सीमा के साथ थार रेगिस्तान है और क्षेत्र के मामले में सबसे बड़ा राज्य है। देश के कई राज्यों के साथ इसकी सीमाएं हैं और इसे देश के हिंदी क्षेत्र के एक राज्य के रूप में वर्गीकृत किया गया है। RAJASTHAN में पाए जाने वाले अरवली रेंज दुनिया के सबसे पुरानी पर्वत श्रृंखलाओं में से एक है। RAJASTHAN की जो राजधानी है वो जयपुर है। नाइनटीन फोर्टी नाइन में आज़ादी के बाद राजपुताना से कई रियासतों में RAJASTHAN बनाया गया था। राज्य की आधिकारिक भाषा राजस्थानी है, जो भाषा का एक इंडो आर्यन समूह है। Rajasthan is not an industrial state and it is reflected in the demography also. कृषि जनसंख्या का एक बड़ा हिस्सा है, जो कि दालों, गन्ना, कपास, तंबाकू और तिलहन और खाद्य तेल जैसे नकदी फसलों का भी काफ़ी यहाँ पे उपज होता है। प्रमुख जो है वो खनन और वस्त्र हैं, जो मेन उद्योग है। RAJASTHAN देश में सीमेंट का दूसरा सबसे बड़ा उत्पादक है। RAJASTHAN बेंगलोर के बाद देश में I T park के लिए एक पसंदीदा गंतव्य के रूप में उभरा है। मतलब Rajasthan is emerged as a preferred destination for I T parks in the country after Bangalore. Uttar Bharat का सबसे बड़ा I T park Jaipur में स्थित है। RAJASTHAN भी देश का एक बहुत ही लोकप्रिय पर्यटन स्थल है, क्योंकि यह केवल न केवल देश के दूसरे हिस्सों से बल्कि दुनिया के कई हिस्सों से भी पर्यटकों को प्राप्त करता है। पर्यटक यहाँ पे आते हैं, घूमते हैं, चले जाते हैं। RAJASTHAN की आबादी मुख्य रूप से हिंदू है और ये जगह अपनी रंगीन संस्कृति और परंपराओं के लिए प्रसिद्ध है, जो प्राचीन भारतीय जीवन शैली को प्रतिबिंबित करती है। अगर शॉर्ट में हम कंपैरिजन करें RAJASTHAN का और MAHARASHTRA का, तो फिर यही कह सकते हैं कि क्षेत्रफल के मामले में RAJASTHAN सबसे बड़ा राज्य है, जबकि MAHARASHTRA केवल पॉपुलेशन में थोड़ा बड़ा है, वो भी यू पी से पीछे। यह देश में राज्यों के बीच दूसरी बड़ी सबसे बड़ी आबादी है जो MAHARASHTRA में है। Rajasthan has the largest desert in India, the Thar, while Maharashtra is a coastal state bordering Arabian Sea. Maharashtra is the leading industrial state and one of the most urbanized, while Rajasthan is mostly agricultural based. MAHARASHTRA का जो राजधानी है वो मुंबई है, बॉलीवुड का घर है। जयपुर RAJASTHAN की राजधानी है और एक गर्म पर्यटन स्थल है। तो धन्यवाद, आपका हमारे चैनल पर स्वागत है। आप हमारे चैनल पर सब्सक्राइब करें और अपने कमेंट दीजिए। धन्यवाद।